नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में मैं बहुत ही सुंदर और आसान सा बैग बना रही हूँ, वो भी बिना किसी कट के, कपड़े के केवल एक पीस से। इस बैग को बनाने में आधा मीटर कपड़ा लगा है और ये जो फैब्रिक है ना, ये कुर्ती बनाने के लिए जो थान वाला कपड़ा आता है ना, वही कपड़ा मैंने यूज़ किया है, जो कि मार्केट में एक सौ बीस रुपया मीटर मिलता है। बैग का जो बेस वगैरह है वो भी देखिए काफ़ी चौड़ा है, जिससे कि इसमें बहुत ही जगह आ जाता है। आप इसमें बहुत सारा सामान एक साथ रख सकते हैं। तो इस बैग को मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। देखिए कितना ज़्यादा इसमें स्पेस है और बनाना भी बहुत ही आसान है। आधे घंटे में ना ये पूरा बैग बनकर रेडी हो जाता है। इसमें दोनों साइड में मैंने ये पॉकेट बनाया है, जिससे कि आप जो छोटी मोटी चीज़ें हैं ना उनको अलग अलग करके रख सकते हैं। अगर आपने बैग कभी नहीं बनाया है और बैग बनाना चाहते हैं ना, तो शुरुआत इसी बैग से करें, क्योंकि बहुत ही आसान है ये बैग। तो बैग को बनाने के लिए सबसे पहले हमें क्विल्टिंग करनी होगी। तो क्विल्टिंग के लिए लेना है हमें अस्तर। अस्तर के लिए कोई भी नया पुराना कपड़ा ले सकते हैं। फिर बीच में मैंने लिया है फोम और फिर उसके ऊपर ये मेन फैब्रिक। अब तीनों को मिला के ना हमें दोनों साइड से सिलना है। तो सिलने से पहले अच्छे से पिन वगैरह लगा लें, ताकि सिलते समय इधर उधर ना हो कपड़ा। तो ये देखिए चारों साइड मैंने ये पिन अच्छे से लगा लिया है। अब इसको क्विल्टिंग करना है दोनों साइड से। तो इसको देखिए एक साइड से सिलना शुरू करेंगे, इस तरह से पूरा सिल लेंगे। फिर उसके बाद दूसरी साइड से सिलना है और उसके बाद एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर लेना है। तो इस तरह से देखिए ये क्विल्टिंग मैंने कर लिया है। क्विल्टिंग करने के बाद फिर एक्स्ट्रा कपड़ा जो फोम था साइड से उसको कट कर लिया है। अब इसका मेज़रमेंट देख लेते हैं। तो इसकी जो लंबाई है ना वो है थर्टी थ्री इंच और इसकी चौड़ाई है seventeen inch. Thirty three by seventeen का ये एक पीस हमने रेडी किया है। अब इसमें पॉकेट हमें लगाना है दोनों साइड। तो ये दो पीस मैंने लिया है, जिसकी चौड़ाई है साढ़े सात इंच और लंबाई है साढ़े आठ इंच। ठीक है, ये दोनों पॉकेट है। अब हमें साढ़े आठ इंच लंबा जिप लेना है, उसको इसमें लगाना है। तो दोनों ही क्विल्टेड पीस है, अस्तर फोम दोनों में लगा हुआ है। अब इसमें जिप को अटैच कर लेते हैं। तो जिप लगाने के लिए देखिए कपड़े के ऊपर पहले जिप को इस तरह से उल्टा रख के सिल लेना है। अब वापस से जिप को ऊपर की तरफ करेंगे और यहाँ पर प्रेस स्टिच करेंगे। तो इसी तरह से दूसरा जो पॉकेट है उसमें भी जिप को लगा लें। दोनों में जिप लग गया है, इसे हमें बैग में लगाना है। तो बीच से देखिए फोल्ड करके इस तरह से और सेंटर में निशान लगा लेंगे। अब ये सेंटर में दोनों में ही निशान लगा लेना है। अब ये जो बैग है इसमें भी दोनों तरफ सेंटर में निशान लगा लेंगे। इस तरह से बीच से फोल्ड करेंगे और देखिए बीचों बीच इस तरह से हमें निशान इसमें लगा लेना है। अब ये जो निशान लगाया है हमने ना, यहाँ से दो इंच नीचे पे निशान लगा लें। तो यहाँ देखिए ऊपर से ये दो इंच नीचे की तरफ ये निशान मैंने लगा लिया है। अब ये जो निशान लगा है यहीं पर पॉकेट को रखते हुए सिलना है। तो देखिए दोनों को सेंटर से सेंटर इस तरह से मिलाते हुए और फिर तीन साइड से इसको मोड़ते हुए सिलेंगे। देखिए तीनों साइड से इस तरह से मोड़ते हुए और फिर इसको चारों तरफ से सिल लेंगे। इसी तरह से दूसरी पॉकेट को भी लगा लेना है।
तो ये देखिए एक साइड पॉकेट लगा, वैसे दूसरी साइड भी पॉकेट लगा लेना है। तो ये दोनों तरफ ये पॉकेट मैंने लगा लिया है। अब पॉकेट लगाने के बाद इसमें बेल्ट को लगाना है। तो दो पीस कपड़ा ये मैंने लिया है बेल्ट के लिए। आप चाहें तो रेडीमेड बेल्ट भी यूज़ कर सकते हैं। इस बेल्ट की लंबाई है बाईस इंच और चौड़ाई है चार इंच, ट्वेंटी टू बाई फोर का ये दो पीस बेल्ट है। अब इसको दोनों किनारे से इस तरह से मोड़ना है। उसके बाद इसको बीच से मोड़ेंगे और सिल लेंगे। तो इसी तरह से दोनों जो बेल्ट है सिल के तैयार कर लेना है। अब ये दोनों बेल्ट सिल गया है, इसे हमें बैग में लगाना है। तो सेंटर में जो निशान लगा है ना बैग में, वहाँ से दोनों तरफ बीच से देखिए तीन तीन इंच पे निशान लगा लें। तो देखिए सेंटर में निशान लगा के फिर उससे बगल में तीन तीन इंच की दूरी रखते हुए निशान लगा के फिर वहाँ पर बेल्ट को लगा लेना है। तो यहाँ पर भी देखिए सेंटर से दोनों साइड तीन तीन इंच छोड़ते हुए निशान लगाना है और फिर इस तरह से बेल्ट को रखकर सिल लेना है। अब ये बेल्ट लग गया है दोनों साइड। इसके बाद ना हमें इसमें जिप को लगाना है ऊपर की तरफ। तो ये देखिए सत्रह इंच लंबा जिप लेना है और बीच से दोनों भाग अलग करके फिर कपड़े के ऊपर जिप को उल्टा रख के सिल लेना है पहले। अब क्या करना है ना, जिप को और बेल्ट को दोनों को ऊपर की तरफ करेंगे और फिर यहाँ पर प्रेस स्टिच करेंगे। अब जिप का जो दूसरा भाग है ना उसको बैक के दूसरे साइड में बिल्कुल इसी तरह से देखिए बैक के ऊपर उल्टा रखते हुए सिल लेना है। अब जिप को और बेल्ट को दोनों को ऊपर की तरफ करना है और यहाँ पर प्रेस स्टिच करना है। अब दोनों साइड ये जिप लग गया है। अब इसमें हमें रनर को लगाना है। तो जब रनर को लगाते हैं ना तो ये ध्यान में रखना है कि जो दोनों साइड बेल्ट है ना वो आमने सामने रहे। तो पहले देखिए एक साइड से रनर को लगाना है, उसके बाद इसको दूसरे किनारे तक ले आके फिर दूसरी साइड से दूसरा जो रनर है उसको लगाना है। तो ये दोनों रनर लगाने के बाद अब इस बैग को उल्टा कर लेते हैं।
अभी उल्टा करने के बाद देखिए ऊपर से इस तरह से बराबर रखते हुए और नीचे की तरफ सेंटर में निशान लगा लेना है। दोनों साइड देखिए एकदम बीचों बीच इस तरह से निशान लगा लेंगे। अब जो बीच में हमने निशान लगाया है ना, सेंटर से दोनों तरफ ऊपर ढाई इंच पे निशान लगाना है। तो ये देखिए ढाई यानी कि 2.5 इंच पे इस तरह से निशान लगा लेंगे। तो ये जो ढाई इंच पे हमने निशान लगाया है ना, वहाँ से देखिए इसको इस तरह से फोल्ड करना है और दोनों किनारा इसको सिल लेना है। तो बहुत ही आसान है, देखिए इस तरह से फोल्ड किया और दोनों किनारा सिल लिया। अब इसी तरह से दूसरी साइड भी सिल लेना है। अब यहाँ पर पाइपिंग कर लेते हैं। तो लगभग डेढ़ इंच चौड़ा कपड़ा लिया है और ऊपर की तरफ से थोड़ा सा देखिए मोड़ते हुए इसको पूरा सिल लेना है। अब इसको दूसरी तरफ पलट कर और फिर डबल फोल्ड करके सिलना है। इसी तरह से दूसरी साइड भी पाइपिंग कर लें। अब देखिए दोनों साइड ये पाइपिंग हो चुका है। अब इस बैग को सीधा कर लेते हैं। अब इसको सीधा करने के बाद एक सिलाई हमें यहाँ नीचे की तरफ करना है। तो इस तरह से देखिए बिल्कुल बराबर करेंगे, सेंटर से देखिए इस तरह से बराबर करते हुए और इसको पूरा गोलाई में सिलाई इसके ऊपर कर लेना है हमें। तो एकदम बराबर इसको रखते हुए इसको पूरा यहाँ से घुमाते हुए पूरा चारों साइड इसको सिल लेंगे। इससे क्या है कि जो बैग का जो बेस है वो अच्छे तरह से तैयार हो जाएगा, अच्छी तरह से बन के तैयार हो जाएगा। इस तरह से देखिए पूरा घुमाते हुए सिल लेंगे। तो इस तरह से ये पूरा बैग सिल के कंप्लीट हो चुका है। तो देखिए कितनी आसानी से ये बैग बन गया है और दिखने में भी कितना सुंदर लग रहा है। आप भी इस तरह का बैग जो है वो ज़रूर बनाएं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये बैग और ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप लोगों के साथ और अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूँ। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.